नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य देवेश चौबे। आज हम बात करेंगे उच्च और नीच ग्रहों के बारे में। पिछली वीडियो में मैंने महादशाओं के बारे में बताया था कि महादशाएं कैसे होती हैं और कौन सा ग्रह सबसे ज्यादा एक्टिव होता है, महादशाएं कैसे देखते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे उच्च और नीच के ग्रह क्या होते हैं। देखिए, पहले अपन समझ लेते हैं उच्च और नीच के ग्रह होते क्या हैं। आपने कभी सुना होगा कि किसी ने आपको बताया होगा कि आपके शुक्र उच्च के हैं, गुरु नीच के हैं, चंद्र उच्च के हैं, एग्जाम्पल के लिए। तो जैसे मान लीजिए शुक्र उच्च उच्च के हो गए, मतलब शुक्र एक ऐसी राशि में बैठ गए हैं जहां पे वो अपना फल है ना दो गुना दे रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल शुक्र का के कारक हैं, शादी के कारक हैं, लग्जरी लाइफ के कारक हैं, विवाह के कारक हैं, अर्थात लव मैरिज हो गई, गाड़ी, संपत्ति, घर और लग्जरी से जुड़ी हुई सारी चीजें शुक्र देखते हैं। अब शुक्र एक ऐसी राशि में बैठ गया जो उनकी उच्च राशि है, तो वो जो अपना फल हंड्रेड परसेंट दे रहे थे या फिफ्टी परसेंट दे रहे थे वो उसको जस्ट डबल कर देंगे। तो हो सकता है कि आपके जीवन में गाड़ी जल्दी आ जाए, घर समय से पहले बन जाए, तो शादी समय से पहले हो जाए। अब मान लीजिए गुरु हैं तो गुरु ज्ञान के हैं, एजुकेशन के, नौकरी के हैं, और गुरु नीच में बैठ, नीच राशि में बैठ गए, तो इससे क्या होगा कि हो सकता है आपको जॉब लगने में देरी हो, आपको पढ़ाई में दिक्कत आती हो, चीज़ें याद नहीं होती हो। तो बेसिकली उच्च और नीच ग्रह ऐसे ग्रहों को एक्टिव करते हैं या उनकी कार्य तत्व को, शक्तियों को बढ़ा देते हैं। तो आप अपनी कुंडली में भी देख सकते हैं कि कौन सा ग्रह उच्च का है, कौन सा नीच का है, कौन कैसा फल देगा। यदि कोई ग्रह उच्च का है तो वो हमेशा ही अच्छा फल देगा, भले ही उस पर किसी की भी दृष्टि हो, कोई भी उसके ग्रह साथ में बैठा हो, पर यदि कोई भी ग्रह उच्च का है तो वो हमेशा ही अच्छा फल देगा, भले ही वो अशुभ हो, शुभ हो, शत्रु हो, मित्र हो। और वहीं पर कोई भी ग्रह नीच का है, चाहे वो अशुभ हो और शुभ हो, वो हमेशा खराब फल ही देगा, उसके कार्य तत्वों को कम ही करेगा। तो इसको समझेंगे कैसे? देखिए, अपन सबसे पहले सूर्य की बात करते हैं। सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं और तुला राशि में नीच के होते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि मान लीजिए सूर्य यहां बैठे हैं, ये सूर्य यहां पे बैठे हैं और यहां पर एक अंक लिखा है, यहां पे एक अंक लिखा है, मतलब ये मेष राशि में, पहली राशि कौन सी हो गई, मेष राशि में, तो ये यहां पे कैसे हो जाएंगे, उच्च के हो जाएंगे, ये यहां पर उच्च के हो जाएंगे। वहीं पर मान लीजिए यहां पर तुला राशि अर्थात सात अंक लिखा है, तो ये यहां पे क्या हो जाएंगे, नीच के हो जाएंगे। अब बहुत आसान है, आप तो सिंपल सा पकड़ के चलिए कि जो पहले से सातवीं राशि होगी, मतलब जिस राशि में वो उच्च के होंगे उससे सातवीं राशि पे नीच के होंगे। जैसे ये पहली राशि है, मेष पहली राशि है, तो इससे सातवीं राशि पे ये कैसे हो गए, नीच के हो गए। वृष मान लो दूसरी राशि है, देखिए आपको वहां दिख रहा होगा वृष दूसरी राशि है, तो ये अपने से सातवीं राशि में नीच के हो गए। मतलब यदि आप दो, दो से सात काउंट करेंगे तो ये वृश्चिक राशि आठवीं राशि में नीच के हो गए। तो कुल, कुल मिला के आपको इतना ध्यान रखना है कि जिस भी राशि में, फॉर एग्जाम्पल ये मीन राशि बारहवीं राशि है उदाहरण के लिए, तो बारहवीं राशि में यदि कोई ग्रह उच्च का है तो वो नीच का कैसा होगा, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, कन्या में नीच का होगा। वहीं पर यदि कोई अपन पांच चौथे ग्रह की बात करें, कर्क राशि में कोई उच्च का है तो वो एक दो तीन चार पाँच छः सात मकर राशि में नीच का होगा। कुल मिला के आपको जिस राशि की बात कर, हो रही है वहां से उसी को काउंट करते हुए उसको पहला पकड़ें, वहां से सातवां जो ग्रह होगा वो उसका नीच का होगा। तो चंद्र की यदि अपन बात करें तो चंद्र वृष राशि में उच्च के होते हैं, वहीं पर वृश्चिक राशि में नीच के होते हैं। अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए किसी की कुंडली में यहाँ पे चंद्र बैठे हैं, ठीक है, तो चंद्र यदि मान लीजिए दो अंक पर बैठे हैं, यहाँ पे दो अंक पर बैठे हैं, तो वो कैसे होंगे? उच्च के होंगे। और वहीं पर वो आठ अंक पर बैठे हैं तो वो होंगे कैसे? नीच के। अब यदि चंद्र काय के कारक हैं? चंद्र मन के कारक हैं। यदि चंद्र अपनी नीच राशि में आठ अंक पर बैठ जाएंगे तो ऐसा व्यक्ति कैसा होगा? थोड़ा सा नेगेटिव होगा, बहुत सोचने वाला होगा, बहुत सारे विचार आते होंगे। वैसे विचार सबको ही आते हैं, ऐसा नहीं है कि सब एकदम कोई भी कुछ भी दिमाग में नहीं आता होगा, सबको विचार आते हैं, पर ऐसे व्यक्तियों को बहुत नेगेटिव आते हैं और बहुत सामान्य से अधिक विचार आने लगते हैं। अब वहीं पे उच्च का बैठा है तो चंद्र उच्च का है तो ऐसा व्यक्ति का मन बहुत अच्छा होगा, कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा होगा, उसकी भाषा शैली बहुत अच्छी होगी, इनफैक्ट वो दिखने में भी अच्छा होगा। तो अपना कहने का जो मेरा तात्पर्य है वो ये है कि उच्च और नीच अपन ऐसे देखते हैं। अब यदि हम बात करें मंगल की, तो मंगल मकर राशि में उच्च के होते हैं और कर्क राशि में नीच के होते हैं। अब अपन मंगल को भी समझ लेते हैं। मान लीजिए मंगल यहाँ बैठे हैं, ये कहीं भी बैठ सकते हैं, जरूरी नहीं यहीं बैठे, कुंडली में कहीं भी बैठ सकते हैं। अब मंगल किस राशि में उच्च के होते हैं? मकर राशि में। मकर भी, मकर कौन सी राशि है? दसवीं राशि है, तो यहाँ पे दस रंग लिखा है, तो ये कैसे हो जाएंगे? उच्च के हो जाएंगे। यदि यही पे चार अंक लिखा होता तो ये कैसे हो जाते? नीच के हो जाते। मतलब मंगल इस भाव में यदि चार अंक पे बैठे होते तो अपना असर वो बहुत नेगेटिव दिखाते, और यदि दस अंक पर बैठे होते तो वही अपना असर हंड्रेड परसेंट या टू हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छा और पॉजिटिव दिखाते। अब यदि हम बात करें बुध की, तो मान लीजिए अपन ने बुध को यहाँ बिठा दिया। अब बुध किस राशि में उच्च के हैं आप बताइए? बुध कन्या राशि में उच्च के हैं। कन्या राशि मतलब छठवीं राशि में यदि बुध बैठे रहेंगे तो वो उच्च के रहेंगे। अब वो कौन सी राशि में नीच के हैं? तो कन्या से आप सात भी जोड़ लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, मीन राशि में वो मतलब बारहवीं राशि में नीच के होंगे और छठवीं राशि में उच्च के थे। अब हम बात करें गुरु की, गुरु ग्रह, तो गुरु ग्रह कैसे हैं? कर्क राशि में उच्च के हैं। तो गुरु की यदि हम बात करें तो कर्क राशि कौन सी है? चौथी राशि। तो यहाँ पे यदि चार अंक लिखा है तो ये कैसे हो गए? उच्च के हो गए। वहीं पर सातवीं अपन बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छह सात, मतलब यदि यहाँ पे दस अंक लिखा है तो मकर राशि में ये नीच के हो जाएंगे। तो कुल मिला के अब शुक्र की ओर बात कर लेते हैं, प्राय प्राय सभी ग्रह हो जाएंगे। जैसे शुक्र यहाँ बैठे हैं तो शुक्र कौन सी राशि में?
उच्च के हैं मीन राशि में, अर्थात बारह अंक पर कैसे हैं, उच्च के हैं। और यदि हम बारह से सात जोड़ेंगे, बारह एक दो तीन, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये कन्या राशि अर्थात छह अंक पे नीच के हो जाएंगे, राइट। कन्या राशि पे छह अंक पे नीच के हो जाएंगे। तो कुल मिला के कहने का सिंपल सा फंडा है इसमें कि आपको उस ग्रह को जोड़ना है जिस ग्रह पे वो उच्च के हैं। मान लीजिए मीन पर शुक्र मीन राशि पे अर्थात बारह अंक पर उच्च के होते हैं, तो बारह से काउंट करना है, बारह एक दो तीन चार पाँच छह, छठवीं राशि कौन सी होगी, कन्या। तो ये आप भी देख सकते हैं कि आपकी कुंडली में कौन से ग्रह उच्च के हैं और कौन से ग्रह नीच के हैं। उच्च के ग्रह हमेशा ही बहुत शुभ और अच्छा ही फल देंगे, हमेशा। नीच के ग्रह हमेशा ही अशुभ या उस भाव के कार्य तत्वों को कम करेंगे। उदाहरण के लिए ये जैसे भाव है संतान का या ज्ञान का, तो अब मान लीजिए यहाँ पे कोई ग्रह नीच का बैठा, मान लीजिए गुरु ही है जैसे, तो गुरु ज्ञान के भी हैं, संतान के भी हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे गुरु बैठे हैं और गुरु पंचम भाव में किस राशि, नीच की राशि में बैठे हैं। गुरु की नीच की राशि कौन सी है, मकर, मतलब यहाँ पे लिखा है दस अंक, ठीक है। तो अब वो इस भाव में संतान से संबंधित समस्याएं दे सकते हैं, हो सकता है संतान देर से हो, लेट हो, नहीं हो। ज्ञान, आदमी की एजुकेशन हो सकता है बहुत अच्छी नहीं रही हो, जरूरी नहीं कि वो पैसा ना कमाए, हो सकता है एजुकेशन अच्छी ना रही हो। तो कुल मिला के जो उच्च और नीच का तात्पर्य है वो इन्हीं सब चीज़ों से है। अब इसमें हमने दो ग्रहों को बाद में लिखा है, राहु और केतु। देखिए राहु और केतु का जो उच्च और नीच रहता है ना, वो बहुत सिंपल है। राहु जो है वो तीसरी राशि अर्थात कौन सी राशि, मिथुन राशि में उच्च के होते हैं और धनु राशि में नीच के माने जाते हैं। वहीं पर केतु जो हैं वो धनु राशि में उच्च के होते हैं और मिथुन राशि में नीच के होते हैं। मतलब कुल मिला के आपको साथ साथ का लेके चलना है, सीधा का सीधा हिसाब रहेगा आपका। तीसरी राशि हो गई मिथुन राशि, इसमें केतु नीच के रहेंगे और धनु राशि में उच्च के रहेंगे। वहीं के इसके अपोजिट राहु मिथुन राशि में उच्च के रहेंगे और धनु राशि में नीच के रहेंगे। मतलब कहने का मतलब यह है कि राहु यदि मान लीजिए, पर इसको भी समझ लेते हैं कि राहु आपके यहाँ पर मान लीजिए तीन अंक पर बैठे हैं, तो राहु भले ही खराब ग्रहों में से आप समझते हो खराब ग्रह हैं, पर ऐसा है नहीं है। पर यदि आप मानते हैं कि राहु अच्छा फल नहीं दे रहे हैं, अच्छे ग्रह नहीं है, पर वो तीन अंक पर बैठ गए, तो हो सकता है कि वो बहुत अच्छा फल दें, क्योंकि वो उच्च राशि में बैठ गए। और उच्च राशि में कोई खराब ग्रह बैठ जाए, अशुभ ग्रह बैठ जाए, शत्रु ग्रह बैठ जाए, क्रूर ग्रह बैठ जाए, वो अच्छा ही फल देगा। तो ये उच्च और नीच के ग्रह हैं, आप एक बार इनको समझ लीजिए।
राशियां का सीक्वेंस आप एज इट इज रखिए कि सूर्य सॉरी ग्रहों का सीक्वेंस आप एज इट इज रखिए, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु और केतु। और फिर सीधा याद रखिए सूर्य पहली राशि में उच्च के होते हैं और पहले से सातवीं जो राशि होगी उसमें नीच के होंगे। चंद्र दूसरी राशि में उच्च के होते हैं, दूसरे से जो सातवीं राशि होगी उसमें नीच के होते हैं। बिल्कुल ऐसे सीक्वेंस है। और इसको समझने के लिए अंकों को समझना पड़ता है। मतलब सूर्य यदि एक अंक पर बैठे हैं तो वो उच्च के माने जाएंगे और सात अंक पर बैठे हैं तो नीच के माने जाएंगे। और इनका जो डिफरेंस रहता है वो एक से सात का ही रहता है। और काउंट कैसे करेंगे, मतलब जिसकी बात कर रहे हैं अपन उसी से काउंट करेंगे। मतलब मतलब यदि मेष के मेष की बात कर रहे हैं तो मेष प्लस मतलब मेष से सात को जोड़ेंगे। वृष की बात कर रहे हैं तो वृष को जोड़ेंगे, फिर सात, उसके साथ ही सात ग्रहों को जोड़ेंगे। जैसे कि मान लीजिए एक बार मैं बता देता हूँ कि मान लीजिए यहाँ पे समझ लेते हैं कि अपन यदि मान लो धनु की बात कर रहे हैं तो धनु को भी जोड़ेंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये इनके धनु के कौन हो गए, नीच ग्रह हो गए। सिंपल सा फंडा है, जिस भी राशि की बात कर रही है वहां से आपको अगली सात राशियां जोड़नी है। तो यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो, इससे थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो, तो कृपया करके मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।